हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है एक बार फिर से आपके अपने चैनल बी डबल आई सी में और मैं अमित कुमार सोनी हार्दिक अभिनंदन करता हूं, स्वागत करता हूं। दोस्तों, चैनल पर नए हैं तुरंत चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें, शेयर करें वीडियो को, पसंद आता है तो लाइक करें। दोस्तों, इसके पहले वाले वीडियो में मैंने आप लोगों को एक लेटर दिखाया था जो कि आप लोगों की स्क्रीन पर दिख रहा है और इसकी डिटेल में चर्चा मैंने कर ली थी इसके पहले वाले वीडियो में। यदि किसी ने वो वीडियो नहीं देखा है तो सबसे पहले वो वीडियो देखें, उसके बाद में ये वीडियो देखें। और आज मैं खुलासा करूंगा कि आखिर ये लेटर क्यों जारी किया गया, किस उद्देश्य के लिए जारी किया गया और इसके पीछे क्या-क्या आंदोलन रहे, क्या-क्या कारण रहे। दोस्तों, आप लोगों को मैंने पेपर की कटिंग भी बताई थी और उसमें जो है सोशल मीडिया पर क्या जानकारी ली गई कि ये जो है भर्ती परीक्षा वर्ग 1, 2, 3 की नियुक्ति प्रक्रिया इसी लेटर में जारी रिक्त पदों की जानकारी के आधार पर की जाएगी, जैसा कि आप सब दिख, को दिखाई दे रहा है। तो दोस्तों, आइए बात करते हैं कि आखिर इसमें सच्चाई क्या है। दोस्तों, लेकिन यहाँ पर एक बात है कि जब वर्ग 1 और 2 के पदों का डिस्क्लोजर पहले ही किया जा चुका है, क्लियर बताया जा चुका है अपनी रूल बुक में, तो फिर इन पदों की जानकारी को मांगने का तो एकमात्र यही उद्देश्य हो सकता है कि जो इतने समय से रंजीत गौर जी के द्वारा, ममता निगम जी के द्वारा जो पदों की वृद्धि से संबंधित आंदोलन किए जा रहे हैं, तो ये निश्चित रूप से पदों की वृद्धि के लिए ही मांगा, मांगी गई जानकारी है। दोस्तों, हम जानते हैं कि रंजीत गौर जी काफी समय से आंदोलन कर रहे हैं पदों की वृद्धि को लेकर के। उन्होंने भोपाल में और जहां पर भी शिक्षा मंत्री आते थे, जहां पर भी एजुकेशन डिपार्टमेंट से संबंधित ऑफिसर्स आते थे और जहां भी इनको जाना पड़ता था, चाहे वो डीपीआई कार्यालय हो, कलेक्टर ऑफिस हो, चाहे वो मुख्यमंत्री का निवास स्थल हो, शिक्षा मंत्री का निवास स्थल हो, हर जगह पर जाकर के इन्होंने ज्ञापन दिए और सोशल मीडिया पर अन्य कई सारे मंत्रियों के माध्यम से, पत्रों के माध्यम से अवगत कराया, जैसा कि आप सब लोग पिक्स के माध्यम से ये देख रहे हैं। और काफी कुछ संघर्ष रहा है। ये एक वीडियो भी मैं आप लोगों को बता दूं कि इस वीडियो में भी आप देख सकते हैं कि किस प्रकार से जो ज्ञापन देने के लिए संघर्ष किया जा रहा है कि पदों की वृद्धि होना
की जाए, हिंदी, उर्दू, विज्ञान, सामाजिक विज्ञान के पदों में वृद्धि की जाए। आज हिंदी दिवस है, हम हिंदी सहित अन्य विषयों के रिक्त पदों में वृद्धि की मांगों को लेकर यहाँ पर आए हुए थे, लेकिन हमारे प्रदर्शन को रोक दिया गया है, हमारे साथियों को इधर उधर भगा दिया गया है।
स्वागत है आपका न्यूज़ 29 इंडिया में, मैं हूं आपके साथ कविता पांडे। प्रदेश की राजधानी भोपाल के रोशनपुरा चौराहे पर प्रदेश के समस्त शिक्षित युवाओं, बेरोजगारों के संगठनों द्वारा संयुक्त रूप से शासकीय सेवाओं के समस्त रिक्त पदों को भरने की मांगों को लेकर विशाल विरोध प्रदर्शन किया गया। विरोध प्रदर्शन के दौरान पुलिस विभाग, विभाग, राजस्व विभाग सहित अन्य शासकीय विभागों में कई वर्षों से स्थायी भर्तियां न होने से आक्रोशित युवाओं ने प्रदेश की राजधानी में हजारों की संख्या में एकत्रित होकर सरकार के खिलाफ हल्ला बोल प्रदर्शन किया। विरोध प्रदर्शन के दौरान शिक्षक पात्रता अभ्यर्थी संघ के सदस्यों ने भी रंजीत गौर के नेतृत्व में अपनी भागीदारी सुनिश्चित की।
तो दोस्तों, यही सब कारण रहे हैं, यही ज्वलंत आंदोलन रहे हैं और यही प्रयास रहा है सभी अभ्यर्थियों का, जिसके कारण की आनन फानन में ये जानकारी मंगाई गई है शिक्षा विभाग के द्वारा। पदों की वृद्धि वर्ग एक, वर्ग दो, वर्ग तीन और अतिथि शिक्षक जो पात्रता परीक्षा उत्तीर्ण है सभी के लिए बहुत ज़्यादा जरूरी है और बेनिफिशियल है। तो ये जो काम रंजीत गौर जी और उनकी टीम, जैसे कि मयंक जैन है, ममता निगम है, इन लोगों के द्वारा जो किया जा रहा है वो निश्चित रूप से हर वर्ग को, हर कैटेगरी को और मध्य प्रदेश के सभी शिक्षण संस्थाओं में काम करने वाले शिक्षकों के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण और बहुत ही इंपॉर्टेंट साबित होगा। दोस्तों, इनके द्वारा हर दिवस पर, अभी हाल ही में जो हिंदी दिवस मनाया गया वहां पर भी ये शिक्षा मंत्री के यहाँ गए, बल्कि विरोधी नेता कमलनाथ जी के यहाँ भी गए और उनको भी ज्ञापन दिया। उन्होंने भी आश्वासन दिया कि हाँ, मैं इस मुद्दे पर जरूर बात करूंगा। और दोस्तों, मैं पत्र भी आप देख सकते हैं कि ये जो है पत्र है अपना दल पार्टी, इन्होंने भी जो है काफ़ी मदद की है पदों की वृद्धि को लेकर के ये पत्र लिखा हुआ है। आप ये शॉर्ट में ये पद देख सकते हैं। तो दोस्तों, इससे हम केवल यही अंदाज़ा लगा सकते हैं, यही बात इससे सिद्ध होती है कि ये जो जानकारी मांगी गई है ये पदों की वृद्धि को करने के लिए ही मांगी गई है। और यदि सरकार का इसके अलावा भी कोई और उद्देश्य होता है तो आगे आने वाले समय में हमको पता चलेगा। ये केवल मात्र सोशल मीडिया की बातों के आधार पर और कुछ थोड़ा अपना पॉइंट ऑफ व्यू और जो स्टूडेंट जो सोचते हैं अपने आंदोलनों को लेकर, अपने द्वारा किए गए अथक प्रयासों को लेकर, उससे संबंधित था। तो दोस्तों, बने रहिएगा मेरे साथ वी डबल आई सी चैनल में और वीडियो को शेयर करें, लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। मिलते हैं नई न्यूज़ के साथ में। जय हिंद, जय भारत, धन्यवाद।